Hello friends, very good morning to you all. I hope कि आप सभी अच्छे होंगे और आपने अपने लास्ट टॉपिक को रिवाइज कर लिया होगा। लास्ट वीडियो में हमने chapter 8 को स्टार्ट किया था, ठीक है, विंड, स्टॉर्म और साइक्लोन। उसमें हमने विंड की बात की थी, विंड और एयर में डिफरेंस को देखा था, विंड एक्सर्ट्स प्रेशर, इसके बारे में हमने बात की थी और एक एग्जांपल के बारे में बात की थी। तो आज हम कंटिन्यू करेंगे हमारा next topic flow of air. अब बेसिकली होता क्या है कि ये जो Flow Of Air topic है, ये आपको बहुत ही छोटा सा टॉपिक है, आपको दिखाई दे रहा होगा इसमें खाली 2 पॉइंट्स है। क्या है? 2 पॉइंट्स। लेकिन ये टॉपिक 2 पॉइंट्स में खत्म नहीं होता। आपकी एनसीईआरटी बुक के अकॉर्डिंग ये टॉपिक आपको 2 पॉइंट्स में दे रखा है, लेकिन अगर आप इसको ढंग से समझना चाहते हैं, क्योंकि मेरा मोटिव ये है कि आपको साइंस प्रैक्टिकल सब्जेक्ट की तरह पढ़ाई जाए, ना कि रटवाया जाए। तो कुछ कंसेप्ट ऐसे हैं जो आपकी बुक से बाहर है, तो उसके लिए टेंशन मत लीजिएगा, वो मैं आपको प्रैक्टिकल नॉलेज के लिए पढ़ा रहा हूं। अगर आपको जो ऐसे बच्चे हैं जो खाली रटना चाहते हैं तो वो इस टॉपिक को, इन 2 पॉइंट्स को याद रख सकते हैं, ठीक है। अदरवाइज मैं आपको पूरा कंसेप्ट समझाऊंगा ताकि आपको फ्यूचर में आने वाले दिक्कत का सामना ना करना पड़े, आपको कंसेप्ट याद हो, ना कि आपको रटना पड़े। तो आज कंटिन्यू करते हैं। When the speed of the wind increases, it lowers down the air pressure. अब होता क्या है, जब भी विंड की स्पीड इंक्रीज होती है तो प्रेशर क्या हो जाता है, एयर प्रेशर लो हो जाता है। अब आपके माइंड में क्वेश्चन आ रहा होगा, आना भी चाहिए। जनरली होता क्या है कि सभी बच्चे ऐसा सोच रहे होंगे कि जब एयर का प्रेशर बढ़ रहा है तो क्या हो रहा है, जब हमारी विंड इंक्रीज हो रही है तो क्या हो रहा है, एयर का प्रेशर भी बढ़ रहा है, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं होता, ऐसा नहीं होता। इसके पीछे का रीजन मैं आपको बताऊंगा। आप सभी सोच रहे होंगे कि अगर विंड बहुत तेजी से आ रही है तो प्रेशर भी तेजी से लग रहा होगा, हमारी बुक्स के पन्ने, ठीक है, ट्रीज की लीव्स, बैनर्स, फ्लटर्स होती हैं, ये सारी चीजें। तो उसका मेन रीजन ये है, मैं आपको समझाता हूं। सबसे पहले ये देखिए कि इसमें बताया क्या गया है, speed of wind increases. S का मतलब मैंने एस को डिनोट करा है स्पीड से और पी को डिनोट करा है मैंने प्रेशर से। तो स्पीड क्या हो रही है हमारी, इसमें क्या बोला गया है, speed of the wind increases. Speed क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है, और प्रेशर क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। प्रेशर आपको दिख रहा होगा यहाँ पर क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। अब जनरली सबसे पहले हम विंड के बारे में बात करते हैं कि विंड होती क्या है। विंड के अंदर आता है, विंड का मतलब ही क्या होता है, मूविंग एयर। जो एयर एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में मूव कर रही होती है उसी को बेसिकली विंड कहते हैं, ठीक है। तो एयर अब क्या होती है, अब एयर को समझते हैं। एयर जनरली क्या होते हैं, हमारे मॉलिक्यूल्स, ठीक है, जो गैसेस मॉलिक्यूल्स से मिलकर बनी होती है उसी को बोलते हैं एयर। तो अब हम बात करते हैं स्लो विंड की स्पीड और हाई विंड की स्पीड के टाइम पे होता क्या है। जब विंड की स्पीड क्या होती है, स्लो होती है, तो कुछ इस तरीके के मॉलिक्यूल्स होते हैं, ठीक है। जब हमारी विंड स्लो होती है तो जो मॉलिक्यूल्स होते हैं उनको पूरा टाइम मिल पाता है। आपको दिख रहा होगा यहाँ पर मॉलिक्यूल्स, ये डॉट डॉट क्या है, मॉलिक्यूल्स। तो हो क्या रहा है कि जब हमारी विंड की स्पीड स्लो होती है तो हमारे जो मॉलिक्यूल्स है वो अच्छी तरीके से एक एक मॉलिक्यूल्स पर क्या कर पाते हैं, प्रेशर को एक्सर्ट कर पाती है हमारी विंड। जब विंड की स्पीड स्लो होती है तो क्या होता है, जो प्रेशर है वो हर एक मॉलिक्यूल्स पर आराम से उसको इतना टाइम मिल पाता है कि वो प्रेशर को लगाए। लेकिन जब विंड की स्पीड हाई होती है, ठीक है, ज्यादा तेज होती है, तो कुछ इस तरीके का डायग्राम होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, जो मॉलिक्यूल्स हैं उनको इतना टाइम नहीं मिल पाता कि उनके ऊपर पूरे तरीके से प्रेशर लग पाए। विंड की स्पीड हाई होने की वजह से मॉलिक्यूल्स के पास इतना सफिशिएंट टाइम नहीं हो पाता कि उनपे पूरी अच्छे तरीके से प्रेशर लग पाए, ठीक है। अब ये था हमारा पॉइंट। इसी के वजह से क्या होता है, जब हमारी विंड की स्पीड इंक्रीज होती है तो हमारा प्रेशर क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है, ठीक है। अभी इस एग्जांपल से मैंने आपको बताया, विंड की स्पीड क्या हुई, इंक्रीज हुई, तो हमारा प्रेशर क्या है, स्लो हो गया। क्या हो गया, स्लो हो गया, ठीक है। स्पीड जब क्या हुई, इंक्रीज हुई, तो प्रेशर डिक्रीज हो गया। यहाँ पे क्या है, स्लो एक्सर्ट प्रेशर, जो हमारा प्रेशर है वो कैसा लग रहा है, स्लो, ठीक है, थोड़ा लग रहा है। अब हाई के बारे में बात करें तो यहाँ पर क्या है, ज्यादा तेजी से प्रेशर लग रहा है। ये समझ आ गया आपको। तो इसी का रिवर्स केस, जब क्या हो, जब हमारी जो स्पीड है विंड की कम होगी तो क्या होगा, ज्यादा अच्छे से प्रेशर लग पाएगा। I hope आप सभी को समझ आ गया होगा। ये था हमारा फर्स्ट पॉइंट। अब सेकंड पॉइंट की तरफ मूव ऑन करते हैं। Air flows from a region of high pressure to low pressure. अब जो हमारी एयर है वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ मूव करती है। इसको समझते हैं हम। सबसे पहले हम प्रेशर को समझते हैं कि हमारे पास दो तरीके के प्रेशर होते हैं, हाई प्रेशर और लो प्रेशर। अब ये प्रेशर होता क्या है, ये प्रेशर जनरली हमारे एटमॉस्फेरिक प्रेशर होते हैं, ठीक है। ये हाई प्रेशर क्या होता है, हैवी एयर, इसके अंदर क्या आती है, हैवी एयर। अब ये हैवी एयर होती क्या है, ये हैवी एयर होती है हमारी कोल्ड एयर। क्या होती है, कोल्ड एयर, ठीक है। आप सभी ने देखा होगा कि जनरली बारिश में क्या होता है, अगर हम पेपर को ऐसे ही डाल दें तो जब उसके अंदर पानी भर जाता है तो क्या होता है, वो डूबने लगता है। क्या करने लगता है, डूबने कर लगता है। तो डूबने का मतलब सिंक। अब इसी तरीके से जो जब हमारी एयर वो हैवी हो जाती है, जब वो ठंडी होती है तो वो क्या है, सिंक करने लगती है।
इसी को बोलते हैं हम हाई प्रेशर। लो प्रेशर की बात करते हैं तो लो प्रेशर में क्या होता है, लाइट एयर। कैसी होती है, लाइट एयर। अब आप कोई भी पानी को गर्म करते हो, किसी भी चीज को गर्म करते हो, तो उसमें से जो स्टीम्स निकलती है, ठीक है, जो एक गर्म एयर निकलती है, वो आप सभी ने देखा होगा हमेशा ऊपर की तरफ निकलती है, ना कि नीचे की तरफ। तो इसी तरीके से जो हमारी लाइट एयर होती है वो कैसी एयर होती है, उसी को बोलते हैं वार्म एयर। और वो कैसी होती है, राइजेस अप, हमेशा क्या करती है, ऊपर की तरफ जाती है। तो ये था हमारा लो प्रेशर। हाई प्रेशर के बारे में बात करें और लो प्रेशर के बारे में बात करें। अब हम अपने पॉइंट पे आते हैं कि जो हमारी एयर है वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ मूव ऑन करती है। इसको समझने के लिए हमारी एनसीईआरटी बुक में एक बेस्ट एग्जांपल दिया हुआ है, मैं उसी की मदद से आप सभी को समझाने की कोशिश करूंगा। देखते हैं इसको। अब ये क्या है, एक स्ट्रिंग, इस पे क्या है, दो बैलून्स बंधे हुए हैं, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर। ये हमने दो बैलून्स को बांध रखा है और इसके बीच में क्या है, गैप है। इसके बीच में क्या कर रहे हैं हम, खड़े होकर विंड को ब्लो कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं हम, फूंक मार रहे हैं। फूंक मारने की वजह से हो क्या रहा है, क्या हो रहा है, लो प्रेशर क्रिएट हो रहा है। मतलब जब हमने फूंक मारी तो क्या होगा, विंड की स्पीड इंक्रीज होगी, और जब विंड की स्पीड इंक्रीज होगी तो प्रेशर क्या है, कम लगेगा। ठीक है, प्रेशर क्या है, कम लगेगा। तो इसी की वजह से हो क्या रहा है, जो हमारा बैलून है उसके अंदर क्या है, हाई प्रेशर, और है कैसी है, लो प्रेशर। ठीक है, तो हो क्या रहा है, जो हमारे बैलून है वो आपस में एक दूसरे को क्या हो रहे हैं, अट्रैक्ट हो रहे हैं। जब हम बीच में लो प्रेशर को क्रिएट करेंगे विंड को ब्लो कर कर, तो क्या होगा, हमारे जो दोनों बैलून है आपस में क्या करेंगे, एक दूसरे से अट्रैक्ट करेंगे। इसका मेन रीजन यही है कि जब हमने लो प्रेशर को क्रिएट करा तो प्रेशर क्या है उस पर कम लग रहा है, और ये क्या है, बैलून के बाहर क्या है, हाई प्रेशर, बीच में हुआ खाली लो प्रेशर और साइड में हुआ हाई प्रेशर। तो हम कैसे मूव ऑन करेगा, हाई से लो की तरफ हमारी विंड मूव ऑन करेगी। ठीक है, जो हमारी एयर है वो कैसे मूव करेगी, हाई से लो की तरफ। इसी तरीके से बीच में लो प्रेशर है और राइट वाले बैलून की तरफ क्या है, हाई प्रेशर, तो हाई से लो की तरफ मूव करेगी। तो इसी से कंक्लूजन क्या निकलता है, जब हम बीच में हवा देंगे, ठीक है, विंड को ब्लो करेंगे, तो बीच में लो प्रेशर क्रिएट हो रहा है, और जब हमारी विंड की स्पीड इंक्रीज होती है तो प्रेशर कम लगता है। इसी के वजह से हमारे जो दोनों बैलून है वो क्या एक दूसरे की तरफ अट्रैक्ट होंगे। तो ये दो पॉइंट को समझाने के लिए ये था पूरा कंसेप्ट। I hope आप सभी को समझ आ गया होगा। एक बार रिवाइज कर लेते हैं। जब हमारी स्पीड किसकी, विंड की ज्यादा होगी तो हमारा प्रेशर कैसा होगा, कम लगेगा। ठीक है, जब हमारी विंड की स्पीड ज्यादा होगी तो प्रेशर हमारा कम लगेगा। सेकंड पॉइंट, इसी का रिवर्स केस के बारे में बात करते हैं। जब हमारी स्पीड कम होगी तो हमारा प्रेशर ज्यादा लगेगा, अच्छे से मॉलिक्यूल्स को टाइम मिल पाएगा कि वो प्रेशर को एक्सर्ट कर पाए। Second point, air flows from a region of high pressure to low pressure. Air जो है हमारी हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ मूव ऑन करती है। जो रटने वाले बच्चे हैं वो इसको इस तरीके से ध्यान रखें, और जो कंसेप्ट को समझना चाहते हैं वो कंसेप्ट को समझ ले, ठीक है। मैंने आपको पूरी अच्छी तरीके से समझा दिया है, I hope आप सभी को समझ आ गया होगा। आज के लिए हमारा यही टॉपिक, ठीक है। आज हमने किया flow of air. Flow of air को हमने बहुत अच्छे तरीके से समझा, ठीक है। ये कंसेप्चुअल था, कंसेप्ट समझाना जरूरी है ना कि रटना। तो आज के लिए इतना ही, thank you.